नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का मैं दिल से स्वागत करता हूं। बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में adani wilmar लिमिटेड स्टॉक के बारे में। क्या इस स्टॉक में अभी न्यू एंट्री बनानी चाहिए या हमें प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए? अब सबसे बड़ा सवाल, जिस तरह की मार्केट में गिरावट जारी है तो ऐसे में क्या फिर से adani wilmar में अपर सर्किट लगेगी या नहीं, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो बने रहे हमारे इस वीडियो में। और चैनल पे पहली बार है और adani wilmar की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि adani wilmar की लेटेस्ट अपडेट हम आप तक लाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ऐसे में सबसे पहले बात करते हैं आज की वॉल्यूम के बारे में। तीन करोड़ छब्बीस लाख से भी ज़्यादा की वॉल्यूम आज adani wilmar स्टॉक में हमें देखने को मिली है। और बात करते हैं आज दोस्तों कितनी लार्ज डील इस स्टॉक में हुई है। यदि इस फिगर को आप देखेंगे तो आपकी आंखें फट जाएगी। आज के दिन adani wilmar स्टॉक में 348 लार्ज डील हुई है, वो आप स्क्रीन में देख सकते हो। 300 से ज़्यादा की बड़ी लार्ज डील आज इस स्टॉक में देखने को मिली और उसी का नतीजा है कि 3 करोड़ से ज़्यादा की वॉल्यूम आज हुई है। आप देख सकते हो चार करोड़ की वैल्यू वन करोड़ वन करोड़ वन करोड़, तो ऐसे में करोड़ों का कारोबार आज adani wilmar में हमें देखने को मिल रहा है मिल रहा है। तो ऐसे में अब इस स्टॉक में न्यू एंट्री बनानी चाहिए या नहीं? तो दोस्तों मंडे से जिस तरह की मार्केट की वॉलाटिलिटी को देखते हुए और बड़े-बड़े रिसर्चर के रिसर्च के मुताबिक a stock very bullish technical trend में अभी ट्रेड कर रहा है, यानी कि मंडे से फिर से अपर सर्किट हमें देखने को मिलेगी, ये पूरी पॉसिबिलिटी है। जिस फ्रेंड्स ने, जिस इन्वेस्टर ने आज मौका पे चौका लगाया उसको बड़ा प्रॉफिट मिलेगा और मंडे से फिर से अपर सर्किट देखने को मिलेंगे। और जिस टारगेट को बड़े-बड़े रिसर्चर ने पहले ही बता दिया है 1000 के लेवल को टच करना, तो आने वाले वन मंथ में adani wilmar का स्टॉक 1000 के लेवल को टच करेगा, ये 100% श्योर है। तो दोस्तों अभी बाइंग के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, उससे कम लेवल पे जाना adani wilmar के लिए हमें तो नहीं लग रहा। तो ऐसे में यही मौका है, एंट्री मिले तो दोस्तों आप इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट बढ़ा सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टाइम के लिए यदि जिस फ्रेंड्स ने इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर दिया उसका पैसा लॉन्ग टाइम के लिए बहुत अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है।
तो यही थी adani wilmar लिमिटेड स्टॉक की लेटेस्ट अपडेट। 300 से ज़्यादा की बड़ी लार्ज डील के साथ, 3 करोड़ की वॉल्यूम के साथ, 3 करोड़ से ज़्यादा की वॉल्यूम के साथ आज ट्रेडिंग हमें देखने को मिली। ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और ये साथ ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, ये इन्फॉर्मेशन आपकी एजुकेशन के स्टडी के मजबूत बनाने के लिए है। इस स्टॉक के बारे में आपकी स्टडी को हम मजबूत बनाने के लिए और लेटेस्ट अपडेट देने के लिए है। आपको क्या करना चाहिए वो आप अपनी खुद की इन्वेस्ट इन्वेस्टिंग के साथ ही आगे बढ़े और कोई भी डिसीजन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर माने। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। यदि आपको इस वीडियो को अच्छा लगा हो, इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन को अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करके ही जाना। Thank you so much. जय हिंद।